अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, आज जो हम पढ़ने जा रहे हैं Reader Theatre in early childhood setting में, वो पढ़ने जा रहे हैं कि Expressive Reading क्या होती है और Expressive Reading करता कौन है। आ, डेफिनेटली वो टीचर ही करता है, यानी कि वो आप करेंगे। और कैसे करेंगे उसके लिए आप क्या स्ट्रेटजीज अपना सकते हैं और ये क्यों ज़रूरी है, इसको हम देखते हैं। क्या होती है Expressive Reading? The speaker's delivery of the words make them funny और सैड, और text worth reading out aloud must be well read. यानी कि जिस तरीके से हम किसी टेक्स्ट को पढ़ते हैं वो उस टेक्स्ट को फ़नी बनाता है या उसको उदास बना देता है। अगर आप किसी भी एक फ़नी जोक को बहुत फ्लैटली परफॉर्म करते हैं तो डेफिनेटली उस पर कोई नहीं हंसता। आप किस तरीके से उसे सुनाते हैं, किस तरीके से बयान करते हैं, आपकी आवाज़ का उतार चढ़ाव क्या है, आपके चेहरे के एक्सप्रेशंस क्या हैं, आप कहाँ पोज ले रहे हैं, कहाँ देख रहे हैं, कहाँ खामोश हो रहे हैं, कहाँ बोल रहे हैं, ये तमाम चीज़ें बहुत अहम हैं जिससे कोई भी टेक्स्ट जो है उसका एक्सप्रेशन जो है हमें समझ आता है। एक अच्छा टेक्स्ट जो है वो अच्छे तरीके से पढ़ने के डेफिनेटली हक रखता है कि उसे बेहतरीन तरीके से पढ़ा जाए। So what we need to do is as a teacher, जब हम रीड अलाउड करते हैं और Expressive Reading कर रहे होते हैं बच्चों के सामने, तो बच्चों को ये समझ आती है हमारी क्लास के अंदर कि कैसे एक इंसानी आवाज़ जो है वो किसी भी अल्फाज के मायने को एक्सप्रेस कर सकती है, जबकि वो वो लफ्ज़ नहीं देख रहे, वो जुमले नहीं देख रहे, वो सिर्फ आपकी आवाज़ का उतार चढ़ाव सुन रहे हैं। जब टीचर प्रॉपर तरीके से रिफ्लेक्टिव और एक्सप्रेसिव तरीके से रीडिंग करते हैं टेक्स्ट की बच्चों के सामने, तो बच्चों को आवाज़ की जो मैजिक है, आपकी वॉइस मैजिक और आपका एक्सप्रेशन, उसके बारे में पता चलता है कि वो क्या है। एक्यूरेसी के साथ साथ हम टेक्स्ट को सही तरीके से फ्लुएंसी के साथ तो पढ़ते ही हैं, लेकिन उसके अंदर इंपॉर्टेंट कैरेक्टर ये भी है कि आप उसको ऐसे पढ़ें ताकि पढ़ने वाला उसकी जो इंटेंशन है, उसके सेंटिमेंट्स हैं, इमोशंस हैं, वो भी समझ सके। तो टीचर्स जो हैं आ, उनको ये स्किल पहले अपने अंदर डेवलप करनी पड़ती है और फिर वो स्टूडेंट्स के अंदर डेवलप करते हैं, ताकि टीचर जो हैं जब एक टेक्स्ट को बाआवाज़ बुलंद क्लास में पढ़ रहे हों तो उसके इमोशंस के साथ पढ़ रहे हों और फ्लुएंसी के साथ पढ़ रहे हों। अब टीचर्स करें क्या, कैसे वो एक्सप्रेसिव जो है रीडिंग उसको डेवलप करें। नंबर वन हमारे पास ये है कि आप कॉन्शियस एफर्ट करें जिसके अंदर आपके सामने जो टेक्स्ट है उसके एक्सप्रेशन को समझें और बाकायदा एक्ट आउट करें आ, कि मैं इसको इस तरीके से पढ़ूंगी या पढ़ना चाहती हूँ, और उस इमोशन को समझते हुए आप कॉन्शियसली उसके ऊपर प्रैक्टिस करें, उसके ऊपर एफर्ट करें। सो, जब आप क्लास में कोई कहानी लेके जा रहे हैं, it is good कि आप उसे घर में एक दफ़ा रीड आउट करके प्रैक्टिस कर लें कि मैंने इसे क्लास में कैसे पढ़ना है।
अब आप एक ही सेंटेंस को मुख्तलिफ तरीके से पढ़ सकते हैं, उसके जो वर्ड्स हैं कुछ वर्ड्स पे आप एम्फसाइज कर सकते हैं, कुछ वर्ड्स को दबा सकते हैं। तो आपके पास अगर एक जुमला है तो उसको मुख्तलिफ उतार और चढ़ाव से बावाज़ बुलंद प्रैक्टिस करके देखें शीशे के सामने, जो आपको लगता है कि that is a right way, choose that one. और उससे और इम्पॉर्टेंट चीज़ क्या है जो आपको as a teacher help out कर सकती है आपकी अपनी स्किल्स को डेवलप करने में, इम्प्रूव करने में, वो है oral interpretation. That is a very phenomenal activity जो कि आपको इंटरनेट के ऊपर बहुत सी किताबों के अंदर मिल जाएगी आपकी Expressive Reading के लिए। ओरल इंटरप्रिटेशन है क्या? Oral interpretation is a study of literature through performance in which one expresses their own understanding of the work of an author. So oral interpretation के अंदर हम एक्चुअली Readers Theatre का ही पार्ट है जिसमें आप सिर्फ रीड आउट कर रहे हो टेक्स्ट को, पर आप टेक्स्ट को पहले अंडरस्टैंड करते हो कि ऑथर इसमें कहना क्या चाह रहा है, समझाना क्या चाह रहा है, क्या चीज़ें वो आपको नहीं बताना चाह रहा, कौन सी आवाज़ है जो राज में रखी जाए, कौन सी आवाज़ है जो बाआवाज़ बुलंद बताई जाए। So you need to understand कि ऑथर का बुनियादी मकसद क्या है, उसका सिंटेक्स क्या है इस जुमले के अंदर। आ, उसको समझते हुए हम ओरल इंटरप्रिटेशन लेके चलते हैं Readers Theatre में। अब इसके अंदर डेफिनेटली आपके पास क्या चीज़ है, वो है आपकी आवाज़ और आपकी बॉडी। तो आप सिर्फ अपने चेहरे के एक्सप्रेशन से, बॉडी के जेस्चर से और अपनी आवाज़ के उतार चढ़ाव से ओरल इंटरप्रिटेशन दे रहे होते हो, आप बता रहे होते हो कि आप जो कहानी सुनाए सुना रहे हो उसके अंदर जो करेक्टर है उसका मूड क्या है, अब वो करेक्टर खुश है या नाराज़ है। स्टूडेंट जो है आ, वो बहुत सी चीज़ों में ओरल इंटरप्रिटेशन कर सकते हैं। पोइट्री में, थिएटर है, प्रोज है, बहुत ढेर सारी हमारे पास स्टोरीज़ है जिनको हम स्टूडेंट को सुनाते हैं, और डॉक्यूमेंट्री मटेरियल हो सकता है जिसके अंदर बच्चे जो हैं वो इस चीज़ को प्रैक्टिस कर सकते हैं अपनी आवाज़ के उतार चढ़ाव को और Expressive Reading को ओरल इंटरप्रिटेशन के थ्रू। सो ओरल इंटरप्रिटेशन में हमें सबसे पहले फ़ैसला ये करना पड़ता है कि हमने अपनी जो ऑडियंस है उसको हमने क्या चीज़ दिखानी है और क्या चीज़ हमने बतानी है जो ऑथर ने लिखी हुई है, जो एक्चुअली आप किसी सेट के थ्रू नहीं बता रहे। तो स्टूडेंट सबसे पहले उसके अंदर जो लिटरेसी एस्पेक्ट होते हैं उसको समझने की कोशिश करते हैं, कहानी का प्लॉट क्या है, सेटिंग क्या है, थीम क्या है, कहाँ कहाँ कॉन्फ्लिक्ट्स आ रहे हैं, ताकि पता चले कि कहानी है क्या, और फिर वो उसके मुताबिक लैंग्वेज यूज़ करते हैं जो कि ऑथर वो लैंग्वेज यूज़ करना चाहता है और आपको चाहता है कि आप ऐसे एक्सप्रेस करें। सो, जो उसकी कॉम्प्रिहेंशन है आ, उसका किरदार की, वो बहुत ही ज़रूरी है कि स्टूडेंट उसको समझें और उसके साथ कनेक्टेड हों। आ, ये डेफिनेटली चीज़ें वो हैं जो उनकी परफॉर्मेंस को इन्फ्लुएंस करती हैं। अब मिसाल के तौर पे जब आप कोई किरदार परफॉर्म कर रहे होते हैं जिसमें कोई बच्चा स्कूल में बुली हुआ है और उसके दोस्तों ने उसको फिज़िकली या इमोशनली अब्यूज़ किया होता है या एग्रेशन दिखाया होता है, हो सकता है आपने कभी एग्रेशन ना देखा हो या आप स्कूल में इस तरह बुली ना हुए हो, लेकिन जब आप एक किरदार का प्लॉट, उसका थीम, उसके कॉन्फ्लिक्ट्स, उसकी चीज़ों को पढ़ते हैं, उसे समझते हैं, कनेक्ट करते हैं, तो डेफिनेटली आप उसे ऐसे परफॉर्म करते हैं जैसे वो किरदार कहानी का किरदार नहीं है, वो किरदार आप खुद हैं। आप उसके जज्बात को समझते हुए, उसकी तकलीफ़ को समझते हुए अपने आवाज़ में, अपने एक्सप्रेशन में वो तमाम जज्बात लेकर आते हैं। So this is one of the most important thing जो हमारे पास आ जाती है ओरल इंटरप्रिटेशन की। ओरल इंटरप्रिटेशन के लिए हम किस किस्म का टेक्स्ट इस्तेमाल कर सकते हैं? कहानियाँ इस्तेमाल कर सकते हैं, नज़में इस्तेमाल कर सकते हैं, लैंग्वेज आर्ट टेक्स्ट में से ले सकते हैं, वर्कशीट डायरेक्शंस हो सकती हैं, इवन के लंच मेन्यूज़ भी हो सकते हैं, आपकी टेक्स्ट बुक्स भी हो सकती हैं, आपके शैम्पू के डब्बे के पीछे लिखे हुए इंग्रेडिएंट्स और प्रोसीजर्स भी हो सकते हैं, जिसे बहुत ही इंटरेस्टिंग तरीके से पढ़ा जा सकता है, फ़नी तरीके से भी पढ़ा जा सकता है और क्रिटिकल तरीके से भी पढ़ा जा सकता है।